Welcome back students to my YouTube channel once again. Students आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं राइटिंग स्किल्स के फॉर्मेट्स, ठीक है। इस वीडियो में हम देखेंगे जो नोट्स राइटिंग है उसका फॉर्मेट हम देखेंगे और मैसेज राइटिंग जो है उसका फॉर्मेट देखेंगे, ठीक है। जो मैंने पिछला वीडियो अपलोड किया था राइटिंग स्किल्स पे, तो कुछ बच्चों ने कमेंट किया था कि सर हमें राइटिंग स्किल्स के फॉर्मेट्स बताएँ, हमें किस तरह से लिखने हैं, ठीक है। तो उन स्टूडेंट्स के लिए मैंने ये वीडियो अपलोड किया है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे जो नोट्स राइटिंग है उसको हम कैसे लिखेंगे, उसका फॉर्मेट कैसा है और जो मैसेज राइटिंग है उसका फॉर्मेट कैसा है, ठीक है। अगले वीडियो में हम देखेंगे जो लेटर का फॉर्मेट है वो कैसा कैसे लिखेंगे हम, या अगर आर्टिकल और पैराग्राफ की बात करेंगे वो कैसे लिखेंगे, ठीक है। तो फ़िलहाल हम इस वीडियो में हम नोट्स राइटिंग और मैसेज का फॉर्मेट देखेंगे। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी आप प्रेस कीजिएगा, ताकि जो मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन होगी वो भी आपको मिलती रही है। तो चलिए हम देखते हैं नोट्स राइटिंग का फॉर्मेट, ठीक है। तो इस तरह का फॉर्मेट आपको रहेगा नोट्स राइटिंग के लिए, ठीक है। बिल्कुल आसान है और आपको भी इसी तरह से लिखना है, ठीक है। सबसे पहले हम हमें क्या ध्यान रखना है, जब भी आप नोट्स लिखोगे तो आपको उसको एक बॉक्स में लिखना है, ठीक है। आप ऊपर आपको पहले नेम ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन या इंस्टीट्यूट और ऑफिस लिखना है, ठीक है। यानी कि जिस ऑफिस से आप वो नोट्स इशू कर रहे हो तो आपको उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम लिखना है। उसके बाद आपको बिल्कुल ऐसे ही नोटिस लिखना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से आपको डेट लिखना है, ठीक है। आप कौन सा डेट लिखना है, जिस दिन आपका एग्ज़ाम होगा वही डेट आप लिखना, ठीक है। तो यहाँ से फिर टाइटल या सब्जेक्ट इवेंट का, यानी कि इवेंट किस बारे में है उसका टाइटल लिखना है, ठीक है। फिर यहाँ से आपको बॉडी लिखना है, बॉडी में आपको मैसेज देनी है, नोट्स देनी है, मतलब क्या मैसेज आप दे रहे हो, ठीक है। और यहाँ से लास्ट में आपको क्या देना है, सिग्नेचर, नेम, यानी कि जो नोट्स मतलब नोट्स लिख रहा है उसका नाम, ठीक है, और डिजिग्नेशन, मतलब जो नोट्स लिखने वाला है उसकी डिजिग्नेशन क्या है, ठीक है। तो हम ये पेपर से ही देखेंगे, ठीक है। पेपर से ही हम इसको देखेंगे कि किस तरह से हमें नोट्स आता है और किस तरह से हम लिखेंगे। तो अगर हम इसकी बात करेंगे तो यहाँ पे आपके आप देख सकते हो, यहाँ पे एक नोट्स है, यहाँ पे मैं आपको दिखा दिखाऊंगा जो कि कल भी हमने देखा था। तो यहाँ पे है Abida Khan is a sports captain of Iqbal Institute. The sports day is to be held on 15th of October, which is just two weeks away. She has to inform house captains that they have to submit the names of the participants to her in a week's time. A student cannot take part in more than three events. तो यहाँ पे आपको आबिदा खा आबिदा खान के लिए एक नोट्स लिखनी है, ठीक है, not more than fifty words. तो अब आप इस तरह इस हिसाब से आप इसको कैसे लिखेंगे। पहला है name of the organisation और oblique institute of the office. तो ऑर्गेनाइजेशन कौन सी है ये आप देखिए, ये एक ये इकबाल इंस्टीट्यूट है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या लिखना है, यहाँ पे आप लिखोगे इकबाल इंस्टीट्यूट, ठीक है। फिर नोट्स ऐसे ही लिखना है, डेट आप कौन सा डालोगे जिस दिन आपका एग्जामिनेशन होगा। Title oblique subject of event, तो टाइटल क्या इसका होगा, टाइटल होगा इसका The sports day, ये तो स्पोर्ट्स डे है, डे इवेंट है, तो यहाँ पे आप इसका टाइटल जो है ये आप, आप इसका इसको स्पोर्ट्स डे लिख सकते हो, यहाँ पे स्पोर्ट्स डे इवेंट ये भी लिख सकते हो, स्पोर्ट्स डे इवेंट, ठीक है। फिर बॉडी में आपको क्या लिखना है, देखो यहाँ पे इसने ये लिखा है, यहाँ पे ये आपको अच्छे से पढ़ना है, उसके हिसाब से आपको फिर बॉडी बनानी है इसके, ठीक है, जिसमें आपको इन्फॉर्मेशन देनी है, ठीक है। तो इसमें आप क्या लिखोगे, देखो Abida Khan sports captain of Iqbal Institute hereby announces that the, uh, the uh, institute is going to organize या held uh, a sports day event on 5th of October, which is just two weeks away, ठीक है। Uh, the house captains are hereby informed that they have to submit the names of the participants to me in a week's time. Moreover, a student cannot take part in more than three events. बस आप बॉडी में आपको इतना ही लिखना है। देखो मैंने यही इस्तेमाल करके यहाँ पे आपको बॉडी बताइए, बॉडी आपको किस तरह लिखनी है, ठीक है। फिर बाद में आपको लास्ट में क्या लिखना है, सिग्नेचर, नेम क्या है, नेम यही है आबिदा खान, ठीक है, आबिदा खान यहाँ पे नेम है। डिजिग्नेशन क्या है इसकी, sports captain of Iqbal Institute. तो इस तरह से आपको क्या लिखनी है, नोट्स, बिल्कुल आसान है, समझ में आया। तो इसके बाद हम देखेंगे मैसेज राइटिंग। मैसेज राइटिंग में भी आपको जो फॉर्मेट होता है वो इस तरह होता है, ठीक है। मैसेज राइटिंग भी आपको क्या लिखनी है, एक बॉक्स में लिखनी है, ठीक है। सिंपल होती है, यहाँ से आपको मैसेज लिखना है मिडल में, ठीक है, ऊपर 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 की साइड से आपको मिडल में लिखनी है, ठीक है। फिर आपको डेट लिखना है, फिर आपको टाइम लिखना है, यहाँ पे आपको एक लाइन ऐसी ही रखनी है, ब्लैंक लाइन, ठीक है। फिर उसके बाद लिखना है, लिखनी है सैल्यूटेशन। सैल्यूटेशन क्या होती है, सैल्यूटेशन होती है जब ना हम एक दूसरे के साथ मिलते हैं, दूसरे के साथ मिलते हैं, ग्रीटिंग करते हैं एक दूसरे के साथ, तो हम क्या बोलते हैं, हाय हेलो बोलते हैं, या या हम कश्मीर में अगर हम देखेंगे हम सलाम करते हैं, ठीक है, मुसलमान तो सलाम ही करते हैं, ठीक है, तो उसी को हम बोलते हैं सैल्यूटेशन, ठीक है। तो अगर आपको फॉर्मल लेटर, फॉर्मल मैसेज होगी तो आपको हेलो लिखना है, ठीक है। अगर आपको इनफॉर्मल मैसेज, फॉर एग्जांपल अपने फ्रेंड्स को, अपने अंकल, फादर को, मदर को आप मैसेज करते हो, या अपने सिस्टर ब्रदर को मैसेज करते हो, तो आप उसको dear, dear friend, dear uncle, dear sister, dear brother, तो आप उसको डियर इस्तेमाल कर सकते हो। उसके बाद आपको बॉडी लिखनी है और फिर लास्ट में आपका सेंडर्स यानी कि जो भेज रहा है उसका नाम लिखना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे अगर हम यहाँ से ही पेपर के से ही देखेंगे कौन सी मैसेज आई है, तो यहाँ से आप देख सकते हैं। Read the following notes from the notepad of Shri Darbara Singh, Principal of uh, Secondary School, Trikuta Nagar, Jammu. He asks his assistant to draft a message on his behalf for the class representatives and staff secretary. Use this information from the notepad, draft the message in not more than 50 words, put the message in the box. Um, questions, growing tendency of not wearing mask regularly, not maintaining social distance, all the uh, class representatives and staff member uh, secretary to attend the meeting. ठीक है, तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, जो प्रिंसिपल सेकेंडरी स्कूल है त्रिकुटा नगर जम्मू का, तो श्री दरबारा सिंह, तो वो अपने असिस्टेंट को बोल रहा है कि आप मेरे बिहाफ पे आप मैसेज कीजिए सभी class representatives and staff secretary, ठीक है। तो आपको एक मैसेज यानी कि असिस्टेंट को आप मैसेज लिखने हैं किन को, स्टाफ सेक्रेटरी और सभी क्लास रिप्रेजेंटेटिव्स को। तो ये आपको मैसेज लिखनी है not more than fifty words, fifty words से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो आपको इन कुछ चीज़ का ध्यान मतलब ध्यान रखना है, ठीक है। यही इन्फॉर्मेशन आपको इस्तेमाल करनी है अपनी मैसेज में, ठीक है। तो आप किस तरह से मैसेज बॉडी में आपको क्या लिखना है अब, तो पहले हम यहाँ पे देखेंगे, यहाँ से आप क्या लिखोगे, मैसेज तो ऐसे ही लिखोगे, फिर डेट आपको जिस दिन एग्जाम होगा वही डेट आप यहाँ पे डालना, ठीक है। टाइम आप कोई भी डाल सकते हो, उस दिन का कोई भी टाइम डाल सकते हो, ठीक है। या आप जिस टाइम आपको ये ये टाइम क्या है, ये मैसेज का टाइम है, जो आप जिस टाइम को जिस टाइम आप मैसेज सेंड करते हो तो वही टाइम होता है, आप कोई भी टाइम डाल सकते हो, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो सेल्यूटेशन में आप यहाँ पे आप हेलो लिखोगी, सेल्यूटेशन में आप हेलो लिखो, हेलो, ठीक है। तो क्यों? क्योंकि ये एक फॉर्मल मैसेज है, ठीक है। तो उसके बाद आपको बॉडी लिखनी है। बॉडी में आप क्या लिखोगे, I assistant principal of secondary school Trikuta Nagar Jammu hereby inform all the class representatives and staff secretary to attend the meeting in principal's office sharply at 2:30 p.m. Uh, the agenda of the meeting will be on growing tendency of not wearing the masks regularly and negligence shown in maintaining the social distance. बस बॉडी में आप इतना ही लिखना, ठीक है, इससे ज़्यादा नॉट मोर देन आपको फिफ्टी वर्ड से ज़्यादा, बस इसी इन्फॉर्मेशन का आपको इस्तेमाल करके ये मैसेज लिखनी होती है। और लास्ट में आपको क्या लिखना है, सेंडर्स नेम। सेंडर्स नेम यहाँ पे क्या है, assistant principal of secondary school Trikuta Nagar Jammu. बस इतना ही आपको लिखना होता है। तो आई होप आपको ये समझ आ गया होगा कि मैसेज फॉर्मेट और नोट्स फॉर्मेट का फॉर्मेट कैसा होता है, ठीक है। तो अगली वीडियो में हम देखेंगे जो लेटर और आर्टिकल और पैराग्राफ का फॉर्मेट होता है, वो तीनों हम उसमें देखेंगे। Thank you so much for watching this video.